धागा कच्चा सही मगर रिश्ता पक्का रहे, ये रिश्ता यूं ही चलता रहे। भाई और बहन के प्रेम का प्रतीक Raksha Bandhan का त्योहार इस साल पंद्रह अगस्त गुरुवार के दिन पड़ रहा है। इस दिन स्वतंत्रता दिवस भी है। राखी का त्योहार हर साल सावन के आखिरी दिन में मनाया जाता है। इस दिन बहनें अपने भाई के हाथ में राखी बांधती हैं और उनकी लंबी उम्र की कामना करती हैं। साथ ही भाई भी अपने बहनों की रक्षा का वचन देते हैं। Raksha Bandhan कब शुरू हुआ, इसे लेकर कोई तारीख तो स्पष्ट नहीं है, लेकिन माना जाता है कि इस पर्व की शुरुआत सतयुग में हुई थी। इस त्योहार से संबंधित कई कथाएं पुराणों में मौजूद हैं, जिनमें से एक राजा बलि और लक्ष्मी जी की कहानी काफ़ी प्रचलित है। बताया जाता है कि राजा बलि बहुत दानी राजा थे और भगवान विष्णु के अनन्य भक्त भी थे। एक बार उन्होंने यज्ञ का आयोजन किया। इसी दौरान उनकी परीक्षा लेने के लिए भगवान विष्णु वामन अवतार लेकर आए और दान में राजा बलि से तीन पग भूमि देने के लिए कहा, लेकिन उन्होंने दो पग में ही पूरी पृथ्वी और आकाश नाप लिया। इस पर राजा बलि समझ गए कि भगवान उनकी परीक्षा ले रहे हैं। तीसरे पग के लिए उन्होंने भगवान का पग अपने सर पर रखवा लिया। फिर उन्होंने भगवान से याचना की कि अब तो मेरा सब कुछ चला ही गया है, प्रभु आप मेरी विनती स्वीकारें और मेरे साथ पाताल में चलकर रहें। भगवान ने भक्त की बात मान ली और बैकुंठ छोड़कर पाताल चले गए। उधर देवी लक्ष्मी परेशान हो गई। फिर उन्होंने एक लीला रची और गरीब महिला बनकर राजा बलि के सामने पहुंची और राजा बलि को राखी बांधी। बलि ने कहा कि मेरे पास तो आपको देने के लिए कुछ भी नहीं है। इस पर देवी लक्ष्मी अपने रूप में आ गई और बोली कि आपके पास तो साक्षात भगवान हैं, मुझे वही चाहिए, मैं उन्हें ही लेने आई हूँ। इस पर बलि ने भगवान विष्णु को माता लक्ष्मी के साथ जाने दिया। तभी से दोस्तों Raksha Bandhan का पर्व मनाया जाने लगा। तो दोस्तों कैसी लगी आपको ये कहानी, बताइए हमें कमेंट सेक्शन में। बने रहिए पायनियर हरियाणा के साथ। लेटेस्ट अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।